जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको जिन राशियों के बारे में बताऊंगा जिनके पुत्र प्राप्ति के योग हैं, संतान प्राप्ति के योग हैं और कौन-कौन सी राशि के कम योग हैं। कई ऐसी राशियां हैं जिनके बहुत ही अच्छे योग हैं धन प्राप्ति के, संतान प्राप्ति के। कई ऐसी राशियां हैं जिनके योगों में थोड़ी कमी है। तो संपूर्ण जानकारी के लिए आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। 2020 से लेकर के 2022 तक ऐसी भाग्यशाली राशियां हैं जो हर साल यानी 21 और 22 दोनों में जो है कुछ ज़्यादा भाग्यशाली रहेंगी, कुछ का जो है मीडियम भाग्य रहेगा यानी मध्यम प्रकार का भाग्य रहेगा। जब ग्रहण की शुभ दृष्टि पड़ती है, जैसे गुरु की शुभ दृष्टि है, सूर्य की शुभ दृष्टि है, तो भाग्य बहुत ही अच्छा हो जाता है। mesh Rashi की अगर आप बात करते हैं तो mesh Rashi वालों को पुत्र प्राप्ति के पूरे योग हैं। 2020 नवंबर से लेकर के 2022 जनवरी तक बहुत ही अच्छे योग हैं। ये नाम के हिसाब से बता रहा हूँ मैं, राशि के हिसाब से, कुंडली के हिसाब से ये नहीं है। तो बहुत ही अच्छे योग हैं धन के भी, संतान प्राप्ति के भी, व्यापार, नौकरी, हर प्रकार के क्षेत्र में mesh Rashi वाले अव्वल रहेंगे। mesh Rashi का अच्छा भाग्य रहेगा। धन को भी संभाल के आपको रखना है। अच्छा खासा धन आएगा तो धन खर्च भी होगा, बैंक बैलेंस बढ़ेगा आपका। दूसरी है वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों का योग अच्छा है। ये तो 2022 अप्रैल तक जो है राहु चलेंगे। राहु का गोचर वृषभ राशि में ही रहेगा और राहु वृषभ राशि में अच्छी स्थिति में होते हैं, जिससे संतान और धन यानी पुत्र और धन दोनों के अच्छे खासे योग हैं। 2022 तक कई प्रकार के लाभ आपको देखने को मिलेंगे। कुछ कार्यों में आपको बड़ी सफलता हाथ लगेगी। परिवार में खुशी का माहौल रहेगा। कई ऐसे रुके हुए कार्य थे, वह कार्य आपके संपन्न होंगे।
अगली जो राशि है मिथुन राशि। मिथुन राशि के पंचम भाव में सूर्य बुध का योग चल रहा है, जो बहुत ही शुभ माना जाता है। हालांकि सूर्य नीच राशि के हैं, लेकिन बुध साथ में होते थे, सूर्य बुध आदित्य योग शुभ माना जाता है। 2022 तक मिथुन राशि के पुत्र और पुत्री यानी दोनों के योग हैं, संतान प्राप्ति के पूरे योग हैं। आने वाले समय में भगवान गणेश जी की कृपा से गृहस्थ जीवन सुख में रहेगा। गृहस्थ जीवन में अब तक जो अनबन चल रही थी, कलेश वगैरह चल रहे थे, वो शांत होंगे। स्वास्थ्य के प्रति भी लाभ देखने को मिलेगा। खान पीन का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। खान पीन के आप शौकीन होते हैं और उसकी वजह से कई बार स्वास्थ्य में परेशानी आ जाती है। कर्क राशि। कर्क राशि की स्थिति मध्यम प्रकार की रहेगी। संतान प्राप्ति के योग हैं। धन प्राप्ति में थोड़ी सी रुकावटें आएंगी। बीच बीच में कुछ परेशानियों की वजह से आपको टेंशन भी हो सकती है। आपको भगवान शिव जी की पूजा करते रहना है। प्रतिदिन सोमवार की सोमवार भगवान शिव जी को पंचामृत से स्नान कराएं। शिव जी की पूजा तो सभी राशि वाले करें, लेकिन कर्क राशि वाले विशेष रूप से शिव जी की पूजा जरूर करें। अगली जो राशि है वह है Singh Rashi. Singh Rashi बहुत ही अच्छी स्थिति में कह सकते हैं। Singh Rashi के पंचम भाव में गुरु का योग है, जो पूर्ण रूप से पुत्र प्राप्ति कराता है। तो पुत्र प्राप्ति के पूरे योग हैं। साथ ही कारोबार, नौकरी, संतान, नया बिजनेस, नए लोगों से संपर्क, क्रय विक्रय, ये सारे कार्य आपके जो है होंगे, इन सब में लाभ मिलेगा। तो बहुत ही अच्छी स्थिति आप Singh Rashi की कह सकते हैं। Singh Rashi वालों को बड़े लाभ देखने को मिलेंगे और भगवान कृपा से कई ऐसे कार्य हैं जो आपके रुके हुए हैं, जिनमें आपको टेंशन थी कि कार्य होंगे कि नहीं होंगे, वह कार्य भी आपके संपन्न होंगे। सुबह के समय सूर्य देव को जल अर्पण जरूर करें, यह आपके लिए शुभ रहेगा, क्योंकि आपके राशि स्वामी सूर्य ही हैं। अगली जो राशि है वह है kanya rashi. kanya rashi का भाग्य ठीक है, मध्यम प्रकार का भाग्य रहेगा। इनको भी संतान प्राप्ति के योग हैं, पुत्र पुत्री दोनों के।
भगवान गणेश जी की पूजा आपके लिए हितकर रहेगी। आप पन्ना नग भी धारण कर सकते हैं, यह आपके लिए अच्छा रहेगा, स्वास्थ्य के लिए अच्छा रहेगा, आपके व्यापार के लिए अच्छा रहेगा। कामयाबी, शिक्षा क्षेत्र, कैरियर संबंधित जो भी आपके मन में चिंताएं थी, टेंशनें थी, वह सारी टेंशनें दूर होंगी। Tula Rashi, Tula Rashi की स्थिति आप फिलहाल में अभी सही नहीं कह सकते, क्योंकि थोड़ी सी परेशानी हो सकती है। इतनी अशुभ भी नहीं कह सकते आप, मध्यम प्रकार की स्थिति आप Tula Rashi की कह सकते हैं। Tula Rashi पर सूर्य बुध का योग अच्छा चल रहा है, लेकिन द्वितीय भाव में केतु का गोचर है। तृतीय भाव में गुरु चल रहे हैं, जो भाई बंधुओं से, मित्रों से सहयोग मिलेगा, कई कार्य आपके संपन्न होंगे, धन का आगमन होगा, कर्मों का फल आपको मिलेगा। कर्म आप करेंगे तो कर्मों का फल आपको पूरा पूरा मिलेगा, किसी प्रकार की कोई टेंशन नहीं है। अपने कर्म पर आपको विशेष रूप से ध्यान देना है। अगली जो राशि है वह है vrashchik rashi. vrashchik rashi अच्छी राशि है। vrashchik rashi मंगल की राशि है। केतु का गोचर है इसमें, जो असमंजस की स्थिति रहेगी, अकस्मात धन के लाभ, कर्ज से छुटकारा, ऋण संबंधित परेशानी दूर होगी, आपके अपने मकान के योग बनेंगे। स्वास्थ्य के प्रति आप जागरूक होंगे और आपको संतान की प्राप्ति होगी, पूरे योग हैं। तो vrashchik rashi वाले शिव जी की पूजा करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। और साथ में सूर्यदेव को भी जल अर्पण जरूर करें। dhanu Rashi की स्थिति आप अच्छी कह सकते हैं, लेकिन दो तीन महीने धनुराशि वालों के लिए ठीक नहीं आएंगे। नवंबर से लेकर यानी दिसंबर से लेकर के और मार्च तक थोड़ी सी स्थिति धनुराशि वालों की मध्यम प्रकार की रहेगी। वैसे आगे पीछे जो है धनुराशि का भाग्य अच्छा रहेगा। संतान धन प्राप्ति के अच्छे योग हैं। नए मित्रों से सहयोग मिलेगा, नए मित्रों से आगे संपर्क बढ़ेगा, कई प्रकार के आपको लाभ देखने को मिलेंगे। तो बहुत ही अच्छे योग आप कह सकते हैं एक प्रकार से। उसी प्रकार से makar Rashi का भी योग आप अच्छा कह सकते हैं। संतान धन प्राप्ति के makar Rashi के भी योग हैं। makar Rashi में जो शनि का गोचर है, ये लगभग पाँच साल तक makar Rashi और कुंभ राशि में शनि का प्रभाव रहेगा। makar Rashi के पंचम भाव में राहु का गोचर है, जो आप शुभ कह सकते हैं, और वह भी वृषभ राशि में है, तो संतान प्राप्ति के अच्छे योग बना रहा है, बहुत ही अच्छे योग है। शनि देव की पूजा आराधना करते रहें। अगली जो राशि है वह है कुंभ राशि। कुंभ राशि जिनके मध्यम प्रकार का भाग्य कह सकते, धन प्राप्ति के लिए अच्छा भाग्य है। वाहन आदि होशियारी से चलाएं, किसी को पैसा दें तो आप संभल के दें। संतान धन प्राप्ति के आपके भी योग हैं और आने वाले समय में कई ऐसे कार्य हैं जिनमें आपको बड़ी सफलता मिलने वाली है। शनि के द्वारा बहुत बड़ा लाभ आपको मिलने वाला है। कई प्रकार के कार्य आपके रुके हुए पूरे होंगे। अच्छा खासा आपका जो है अच्छा भाग्य रहेगा। मीन राशि, मीन राशि और dhanu Rashi वालों का एक जैसा भाग रहेगा। अभी फिलहाल में मीन राशि का बहुत ही अच्छा भाग्य चल रहा है। भूमि जायदाद आदि का लाभ, बाहर जाने के योग जैसे वृषभ राशि के हैं उसी प्रकार से। तो ये था राशियों का संतान धन प्राप्ति के इनके भी योग हैं, पुत्र प्राप्ति के। तो मुझे उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। जय श्री कृष्ण।